नमस्कार, आप देख रहे हैं द क्राइम एक्सप्रेस. मैं हूं आपके साथ सत्यम सिंघानिया। दोस्तों, पंचायत यात्रा में आपका स्वागत है और आज पंचायत यात्रा के तहत आज हम लोग बैरिया प्रखंड के उत्तरी patjirwa गांव में हैं। यहाँ के एक मुखिया प्रत्याशी हैं सबाना खातून और उनके ससुर हैं संदल गदी। इनसे बात करके जानेंगे कि इस बार इन लोगों का मुख्य प्राथमिकता क्या रहेगा अगर जनता इनको चुनती है तो।
सबसे पहले भूतपूर्व मुखिया रहे हैं उत्तरी patjirwa में 2001 में। उसके बाद जनता के बीच में हम हमेशा हमेशा रहे हैं, दुख सुख में हर में हाजिर है। अगर असामाजिक तत्वों से जो भी हुआ उसमें हम मुठभेड़ में आगे रह के चले हैं, लेकिन अभी आप भी हमारा वो पहला प्राथमिक वही रहेगा कि हम जो जनता के सबसे पहले दुख सुख में हाजिर रहेंगे और उसका जो भी काम होगा वो हम अपना जब तक रहेंगे तब तक हम उसका सेवा करते रहेंगे।
आप समाज के लिए स्वास्थ्य के क्षेत्र में आप क्या करेंगे?
हाँ, इसमें स्वास्थ्य केंद्र है लेकिन वो काम कार्यरत नहीं है, लेकिन उसके हम लड़कर चालू कराएंगे, उसको उसको देखभाल करेंगे। जो भी जनता के अगर बीमारी है तो स्वास्थ्य केंद्र रहेगा तभी न जाकर वहाँ हम लड़ेंगे और लड़ करके हम ले के काम कराएंगे।
शिक्षा के क्षेत्र में आप क्या करेंगे?
हाँ, यहाँ विद्यालय है, फिर मदरसा खोलने जा रहे हैं। जब यहाँ यहाँ खुद अपने मदरसा बनाने हैं, इसलिए हम खुद जो है सो उर्दू विद्यालय यहाँ सरकारी है जो अपने ज़मीन के लेकर के उसमें बनाए हैं। तो हमारा बहुत बड़ा उमंग है कि शिक्षा के आगे हम बढ़ा करके बच्चा से लेकर कोई भी आदमी होगा उसको विद्या मिलेगा तभी ना हमारा देश का विकास होगा।
जी, समाज के लिए, उत्तरी patjirwa के लिए आने वाले पाँच सालों में अगर जनता अगर आपको चुनती है तो सरकार द्वारा दिया गया सभी योजनाओं को आप धरातल पे उतार पाएंगे या नहीं उतार पाएंगे?
हमारे जीतने के बाद जो भी सरकार देता है पंचायत में वो जनता के बीच में हम देंगे। इसलिए इसलिए देंगे कि वो हमारा उससे क्या होगा, हमको उससे कमी नहीं है, हमारे कुछ कमी नहीं है, इसलिए जो जो भी सामान है वो जनता के बीच में हम देंगे।
क्या उत्तरी patjirwa भ्रष्टाचार मुक्त हो पाएगा या नहीं हो पाएगा आपके आने के बाद?
हो जाएगा, मुक्त हो जाएगा, उसी के लिए हम लड़ेंगे। इसलिए उसके पहले लड़े हैं, आप भी लड़ेंगे, मरने तक तक दम तक हम उस सेवा में लगे रहेंगे। यही कोई भी गलती हमारे उत्तरी patjirwa में नहीं हो।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ के जो मुखिया प्रत्याशी हैं, इनका कहना है कि सभी योजना जो है जनता तक पहुंचाएंगे। अगर जनता अगर हमें चुनती है तो हमारा कोशिश रहेगा कि जनता के हर दुख सुख को समझें और जो भी योजना सरकार द्वारा मिले जनता को उसका भरपूर लाभ मिल सके।
आने वाले समय में अगर जनता आपको चुनती है तो इस समाज में जो भी त्रुटियां हैं, जो भी कमियां हैं, चाहे वो नल जल को लेकर हो, जो भी कमी है, जो काम अधूरा रह चुका है, क्या आप उसे पूरा करेंगे या नहीं करेंगे?
हाँ। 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 हाँ, पूरा करेंगे उसका, उसके लड़ते रहेंगे। जो जो भी योजनाएं आएगा सरकार द्वारा उसके हम लड़ेंगे और लड़ते रहेंगे और लड़ करके उसको अपने उत्तरी patjirwa में विकास कराएंगे।
मुखिया प्रत्याशी के ससुर जी का कहना है कि उत्तरी patjirwa के लिए हम हमेशा लड़ेंगे, मरते दम तक लड़ते रहेंगे। तो आप इस चीज़ को देखें और समझें। अगर आपको लगता है कि उत्तरी patjirwa के लिए शबाना खातून ससुर संदल गद्दी इस समाज के लिए हमेशा खड़े रहे हैं और आगे भी रहेंगे, तो आप इनका खुलकर समर्थन करें, क्योंकि समाज में शिक्षित इंसान होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपके दुख सुख को अगर कोई समझ रहा है तो इससे बड़ी बात कोई नहीं हो सकती है। तो बने रहे हमारे साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।